Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। यहां पर आपको किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। Magnet Brains पर CBSE, state board, Hindi medium, English medium और साथ ही साथ कुछ राइटर्स के बुक का सॉल्यूशन प्लस एनटीएससी ओलंपियाड जैसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन सब कुछ कराई जाती है 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। अब हम स्टार्ट करते हैं class 6 का science सब्जेक्ट। वेल, science के अलावा आपके जो बाकी टीचर्स हैं, सब्जेक्ट टीचर्स, एक बार मैं उनसे इंट्रोड्यूस करा दूं। इनमें से कुछ आपको मैथ्स, इंग्लिश, सोशल पढ़ाते हैं। इनका साथ होगा तभी तो हम होंगे कामयाब। तो भाई साइंस के साथ में आपको इन सभी टीचर्स के वीडियोस भी ज़रूर देखना है। लास्ट या फिर जो हमारे प्रीवियस वीडियोस थे उनमें मैंने आपको क्या-क्या बताया था, तो हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर 7 जिसका नाम है getting to know plants. ठीक है, हम इसमें प्लांट्स के बारे में समझ रहे थे। हमने आपको बताया था कि हमारे आसपास बहुत सारे टाइप के प्लांट्स हैं, कुछ छोटे, कुछ हाइट में बड़े, कुछ बहुत ज़्यादा वाइड होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो कि वॉल पर या फिर स्टिक के ऊपर अपने आप को रोल कर लेते हैं, कुछ जो है वो हॉरिजॉन्टली स्प्रेड हो जाते हैं। तो हमने उसके अकॉर्डिंग जो प्लांट्स थे उन्हें herbs, shrubs, trees plus creepers and climbers में क्लासिफाई किया था। फिर हमने एक एक के बारे में डिटेल में पढ़ा कि भाई श्रब्स, हर्ब्स और ट्रीज क्या होते हैं, क्रीपर और क्लाइंबर, क्लाइंबर्स क्या होते हैं और इनके बीच में डिफरेंस क्या क्या है। तो ये सभी टॉपिक्स जो है हम ऑलरेडी हमारे प्रीवियस video में कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains पर देख सकते हैं। कैसे देखेंगे तो इस video के लास्ट में मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो आज का जो हमारा video का टॉपिक है वो है Stem एंड लीफ। तो आज हम जानेंगे हमारे प्लांट के Stem के बारे में और लीफ के बारे में कि Stem, Stem बेसिकली क्या होता है और लीव्स क्या होती हैं। तो आप सोचेंगे कि अरे हमें तो पता है कि इस ये जो पोर्शन है इसे Stem कहते हैं और ये जो पोर्शन है उसे लीफ कहते हैं। तो क्या सिर्फ इतना काफ़ी है? जी नहीं, हमें पता होना चाहिए कि एक प्लांट के अंदर Stem का क्या काम होता है और लीव्स क्या काम करती हैं। क्लियर है? तो चलिए शुरुआत करते हैं। सो, अब हम देखेंगे सबसे पहले तो Stem से। ठीक है, तो आपको तो पता है कि ये जो आपका एक लंबा सा पोर्शन होता है, ठीक है, स्ट्रक्चर होता है, इसी को हम किसी भी प्लांट का Stem कहते हैं। ये श्रब्स में मिल जाता है, ये हर्ब्स में कभी किसी किसी में होता है, श्रब्स में होता है, ट्रीज में होता है, क्रीपर्स में, क्लाइंबर्स में, सभी में स्टैम्स होते हैं। क्लियर है? तो ये Stem बेसिकली क्या काम करते हैं? तो ये जो Stem है ये हमारे प्लांट को वाटर या जो ज़रूरी सप्लीमेंट्स हैं वो पहुंचाने का काम करते हैं। ठीक है, अब एक Stem का अगर स्ट्रक्चर देखा जाए तो एक Stem में क्या-क्या होता है। So a typical plant stem consist of 8 distinct parts. मतलब एक Stem के अंदर कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं या क्या-क्या चीजें उसमें कनेक्टेड होती है। तो इसमें 6 एलिमेंट होते हैं, 6 एलिमेंट्स एंड 2 ऑर्गन्स। क्या होता है? 6 एलिमेंट्स होते हैं और 2 ऑर्गन्स होते हैं एक Stem के अंदर।
ठीक है, Stem पर, सॉरी, ओके, मतलब कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं? नोड्स, इंटरनोड्स होते हैं, ठीक है, टर्मिनल या फिर एपिकल बर्ड होता है, लेटरल या एक्सिलरी बर्ड होती है, पेटियोल होता है एंड पेडिसेल होता है। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें हम आगे आने वाली क्लासेस में पढ़ेंगे इनके बारे में डिटेल। पर हम ये देखते हैं कि एक Stem के अंदर इतनी सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि ये हो जाते हैं नोड जिससे कि दूसरी ब्रांच निकलती है, इनके बीच के दो जो दो हिस्सा होता है उसे हम उसके इंटरनोड्स कहते हैं। क्लियर है? अब पेटियोल, पेडियोल क्या होता है इसके बारे में मैं अभी आपको आगे बताऊंगी। और दो ऑर्गन्स जो होते हैं वो होता है लीव्स और फ्लावर। तो ये लीव्स या फिर फ्लावर ये सभी किस में लगते हैं? Stem में लगते हैं। So stem, a stem performs the following function in a plant. अब अपने को क्या काम है इस चैप्टर में, हमें क्या देखना था कि जो Stem है वो क्या करता है। तो हमने बताया कि Stem के अंदर इतने सारे पार्ट्स होते हैं जो कि मैंने अपनी प्रीवियस क्लास में आपको एक डायग्राम के थ्रू समझाया था। नोड्स क्या होते हैं, इंटरनोड्स क्या होता है, बर्ड्स क्या होती है। तो बर्ड, इंटरनोड, नोड ये सभी क्या होते हैं, ये सभी Stem में होते हैं। अब नोड से एक नई ब्रांच निकलती है। इंटरनोड क्या होता है, दो नोड्स के बीच का जो डिफरेंस होता है, जो जो जगह होती है उसे हम इंटरनोड कहते हैं। बड क्या होता है, जो कि एक नया ब्रांच में, फ्लावर में या लीफ में कन्वर्ट होने वाला होता है वो पार्ट, ठीक है। और लेटरल एंड एक्सिलरी पार्ट्स भी होते हैं, पेडियोल होता है एंड पेडिसेल होता है। ये तो हम आगे डिस्कस करेंगे कि ये दोनों चीज़ें क्या है। ऑर्गन्स तो हमने जान, हम जानते ही इसमें लीव्स और फ्लावर जो है वो भी Stem से ही कनेक्टेड होती हैं। तो हमने बता दिया कि इसमें टोटल एट पार्ट्स जो है वो Stem में होते हैं या कनेक्टेड होते हैं। क्लियर है? अब Stem क्या करता है बेसिकली? सो सबसे पहले it supports branches, leaves, flower and fruit. अब आपके लिए जानना क्या जरूरी है, ये पॉइंट, ये पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है अभी कि Stem क्या क्या करता है। तो ये आपके, आपको पता है कि जो भी ब्रांचेस है या लीव्स है या जो फ्लावर्स हैं, ठीक, वो सब किससे कनेक्टेड होती हैं, तो वो सभी की सभी हमारे Stem से कनेक्टेड होती हैं। तो it supports branches, leaves, flower and fruit, ये इन सभी चीजों को सपोर्ट करता है, मतलब इनके ऊपर, Stem के ऊपर ये सारी चीजें लगी होती हैं। पता है हमें ये Stem है, इसी पर देखिए ये ब्रांचेस भी जा रही हैं, ये जा रही है एक ब्रांच, ये जा रही है, लीव्स भी इसी पर लगी होती हैं, फ्लावर भी इसी में आते हैं और फ्लावर है तो वही फ्रूट भी इसी पर ही आएगा। It transport water and mineral from the roots to the leaves and other parts of the plant. ये क्या करता है, ये बेसिकली पानी को और जितने भी सारे मिनरल्स होते हैं उसे आपके रूट से, रूट से लेता है और लीव्स और बाकी के सारे पार्ट्स तक पहुंचाता है। लीव्स में भी पहुंचाता है और प्लांट के बाकी के सारे पार्ट्स कौन से, उसके ब्रांचेस हैं, नोड्स हैं, इंटरनोड्स हैं, सभी में पानी को और मिनरल्स को पहुंचाने का काम कौन करता है, Stem से। और इसे पानी मिलता कहाँ से है, रूट की हेल्प से। क्लियर है? So it transport food from leaves to different parts of the plant. अब पानी को तो रूट से पहुंचाता ही है, साथ ही साथ लीव्स जो खाना बनाती है, लीव्स क्या होती है बेसिकली, लीव्स जो है ये फूड फैक्ट्री का काम करती है किसी भी प्लांट के लिए, वो खाना बनाने का काम करती है। तो जो भी लीव्स फूड को प्रिपेयर करती है उसको डिफरेंट पार्ट्स ऑफ प्लांट में ट्रांसपोर्ट करने का काम कौन करती है? यही Stem करती है। So it transport food from leaves to the different parts of the plant. Plant के अलग-अलग पार्ट्स में यही जो Stem है वो फूड को ट्रांसपोर्ट करने का या फिर हम कह सकते हैं फूड को पहुंचाने का, ट्रांसफर करने का काम करती है। क्लियर हुआ आप सबको? तो हमने अभी क्या देखा कि Stem का क्या काम है। हमें यही पढ़ना था। आज का हमारा टॉपिक क्या है? Stem पढ़ना है और लीफ पढ़ना है। तो भाई एक कोई भी प्लांट आप देख लो, आप जैसे अपना रोज प्लांट देखोगे तो उसके Stem के सपोर्ट से क्या-क्या चीजें कनेक्टेड होती है, ब्रांचेस कनेक्टेड होती हैं, लीव्स होती है, फ्लावर होते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें कहाँ पर होती है? Stem पर ही लगी होती है। ऐसा तो नहीं है कि Stem अलग लगा हुआ होता है और ये सारी चीजें अलग होती है, जी नहीं, सभी की सभी चीजें जो है वो बेसिकली किससे कनेक्टेड होती है? इस Stem से कनेक्टेड होती है। Stem का ही काम क्या होता है? Stem जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है। ये रूट से, रूट क्या करती है बेसिकली? पानी को एब्जॉर्ब करती है। तो रूट से पानी को प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाएगी और साथ ही साथ जो फ्लावर, जो आपकी लीव्स है, जो फूड प्रिपेयर करती है, उस फूड को प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाने का काम भी Stem ही करती है। तो ये जो तीनों पॉइंट अभी हमने आपको बताए ये आप याद रखिएगा। एक प्लांट के अंदर जो पानी को पहुंचाने का काम और खाने को पहुंचाने का काम यही स्टेम्स करती हैं। सो, अभी हम एक एक्टिविटी करेंगे जिससे हमें ये समझ में आएगा कि ये जो आपका प्लांट है, ये जो आपका प्लांट है जिसमें Stem होता है, ये Stem बेसिकली पानी को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। तो आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी फटाफट से देख लीजिए। तो we would require a glass, water, red, blue ink and soft stem. अब सॉफ्ट Stem आप किसी की भी ले लीजिएगा, आप जिसकी सॉफ्ट सी Stem होती है, जैसे मिंट हो गया या कोई भी एक प्लांट आपके आसपास लगा हुआ हो, आप उसको ले लीजिए, ठीक है। या फिर जैसे कोरिएंडर यहाँ पर उन्होंने लिया हुआ है तो कोरिएंडर भी ले सकते हैं आप, क्योंकि आपके घर में तो आता ही है तो आपने ले लिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, pour water to fill one third of the glass. अब अपने ग्लास को इतना वन थर्ड फिल कर लीजिए, जैसा कि आप इसमें डायग्राम में देख पा रहे हैं, ठीक है। Add a few drops of red या blue ink to the water. आपको क्या करना है, उस पानी में या तो रेड ड्रॉप डाल दीजिए इंक का या फिर ब्लू ड्रॉप डाल दीजिए, तो इससे कलरफुल हो जाएगा। Cut the base of the stem and put it in a glass as shown in figure. अब आपको क्या करना है, जिसका भी Stem लिया हो, अब आप जैसे कोरिएंडर बाहर से खरीद कर लाते हैं मार्केट से भी, तो आप देखते हो कि उसमें उसकी रूट्स भी होती है, तो रूट को कट कर दो, सिर्फ Stem का पोर्शन बचे। क्लियर है? तो Stem को फिर आप इसके अंदर पोर कर दो, इसके अंदर रख, रख दीजिए कुछ टाइम के लिए। ओके, सो ऑब्जर्व द सेटअप. अब कुछ देर के बाद आपको इसको ऑब्जर्व करना है। Does the colour appear in the stem? क्या ये जो Stem है उसमें यही कलर अपीयर होने लग जाएगा? तो आप देखेंगे बहुत ही मैजिकली आपको ये जो कलर है ना Stem का, हल्का हल्का सा चेंज, ऐसा नहीं है कि एकदम डार्क ब्लू हो जाए, क्योंकि ग्रीन है कलर तो उसके साथ मिलकर के आपको थोड़ा सा कलर समझ में आएगा कि ये जो Stem का कलर है वो थोड़ा सा ब्लूइश या फिर अगर आपने रेड इंक डाली है तो रेडिश कलर का हो जाता है। So does the colour appear in the stem? Yes. So you will find that the colour rises in the stem. तो इसका मतलब ये जो कलर है, ये जो पानी है जिसमें कलर मिक्स था, ये पानी जो है वो Stem में आ रहा है, क्योंकि कलर तो आपने पानी में डाला था। इसका मतलब कि Stem क्या कर रही है, इसका मतलब कि Stem जो है वो धीरे-धीरे पानी को एब्जॉर्ब कर रही है। If this is, if this is kept for a longer period, the color appear in the veins of leaves also. अगर आप इसको बहुत देर के लिए रखोगे तो ये जो आपकी लीव्स लगी हुई है ना इसमें, इनकी वेन्स में भी ये देखिए ब्लू कलर, अगर आप ध्यान से इस पिक्चर को देखोगे कुछ देर बाद ये जो कलर है इसमें रेड दिखना शुरू हो गया है इसकी लीव्स में, और इसकी लीव्स में कैसा कलर दिख रहा है, इसके लीव्स में ब्लू कलर दिख रहा है। अब वेन्स क्या होती है, जैसे हमारे वेन्स होती है उसी तरीके से अगर आपने लीव्स को कभी ध्यान से देखा होगा, जैसे मैं एक छोटी सी लीफ बना करके आपको बताती हूँ, तो इस तरीके की ये जो लाइंस है ना, ये उसकी वेन्स होती है। तो ये जो वेन्स हैं इनका कलर भी आपको कैसे दिखने लग जाएगा, ब्लू कलर का दिखने लग जाएगा, क्योंकि Stem क्या होता है, एक तरीके का पाइप, ठीक है। यहाँ से पाइप ने पानी को धीरे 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 एब्जॉर्ब किया। ये देखिए वह इसके जो वेन है, दो लाइंस हैं, इसमें आपको ये पानी दिख रहा है, और धीरे धीरे ये आपकी लीफ के बाकी के छोटे छोटे वेन्स, छोटे छोटे पाइप्स में जाना शुरू हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो। तो इससे क्या होता है, इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है कि जो Stem है, जैसा हमने कहा कि वो पानी को रूट से लेकर के हमारे प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाता है। तो देखिए डिफरेंट पार्ट्स है, लीव्स है, उसके छोटे छोटे से नोड्स है, सभी में ये पानी को पहुंचाने का काम कर रहा है। Okay, so how do you think the colour reach, reach there? तो अब हमें कैसे पता चला कि कलर पहुंचा है? So from this activity we see that the stem helps in upward movement of water. तो किस तरह से भैया ये जो पानी था, ये जो कलर था, वो आपके प्लांट के या जो भी आपने Stem रखा था उसके डिफरेंट पार्ट्स में गया। तो क्योंकि जो आपका Stem है वो अपवर्ड मूवमेंट करता है पानी का। अपवर्ड मूवमेंट क्या होता है, अब आप ये सोचेंगे, अपवर्ड मूवमेंट मतलब पानी का नीचे से ऊपर की तरफ जाना, ठीक है। पानी कहाँ था, नीचे ग्लास में, और ऊपर कहाँ पहुंच गया, लीव्स तक पहुंच गया। तो मतलब कि Stem क्या करती है, Stem अपवर्ड मूवमेंट करती है पानी का, पानी को ऊपर की तरफ खींचती है। क्लियर हुआ? तो Stem का यहाँ से हमें रोल समझ में आ गया कि हमारे प्लांट को पानी कैसे मिलता होगा। हमारे प्लांट को पानी ऐसे मिलता होगा कि जब हम पॉट में, मतलब जिसमें आप अपने फ्लावर को, फ्लावरिंग प्लांट को या किसी भी प्लांट को लगाते हैं, तो आप सॉइल में पानी देते हैं। सॉइल के अंदर क्या होती है? सॉइल के अंदर होती है रूट्स, जिसमें वो पानी को और न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करती है। ये जाता है Stem में और Stem क्या करती है फिर? Stem जो है आपके प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में इस पानी को पहुंचाने का काम करती है। The water and minerals go to the leaves and other parts attach to the stem. तो Stem से इतने जितने भी पार्ट्स कनेक्टेड होते हैं और कौन-कौन से पार्ट्स कनेक्टेड होते हैं जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया था, ये देखिए कितने सारे पार्ट्स हैं। तो इन सभी को पानी पहुंचाने का काम कौन कर रहा है? Stem कर रही है। क्लियर हुआ? सो, सो इस एक्टिविटी से आप घर में ज़रूर करके देखिएगा। जैसे मैंने आपको बताया कोरिएंडर लीव्स ले लीजिए, आप मार्केट से परचेस करके आते हैं तो वो रूट के साथ ही मिलती है। और इस एक्टिविटी को करके ज़रूर बताइएगा। जब आप एक्टिविटी करें तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपका जो Stem था उसका कलर चेंज हुआ था या नहीं। क्लियर हुआ? तो ये तो हो गया प्लांट का एक पार्ट Stem. अब इस Stem में जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत सारी चीज़ों को सपोर्ट करता है, ब्रांचेस को सपोर्ट करता है, लीफ को और फ्लावर को। तो चलिए अब अपन ब्रांचेस तो समझ गए, Stem से निकले हुए दो अलग पार्ट्स, ठीक है। और इस ब्रांच में क्या कनेक्टेड होता है, क्या प्रोड्यूस होता है? लीव्स। तो अभी लीफ क्या होती है इसके बारे में जान लेते हैं। तो leaf is a thin broad green part, है ना। अब लीव्स क्या होता है, जैसे अगर आपको पता है लीव्स होती क्या है, लेकिन उसे एक्सप्लेन कैसे करोगे। तो इस लीफ कैसी होती है? बहुत थिन होती है, बहुत पतली होती है, ब्रॉड होती है, थोड़ी सी फैली हुई होती है लीव्स, ठीक है, एंड ग्रीन कलर की होती है, है ना। तो leaf is thin broad and green part arising from the stem, जो कि कहाँ से निकलता है? Stem से निकलता है। Stem से ही तो निकलती है, जैसे ये लीव्स है तो कहाँ से निकलती है ये? ये अगर आपका Stem है तो Stem से निकलती है। तो leaves are broad green and thin arising from stem, जो कि Stem से निकलती हैं। Leaves are present on branches of the plant which are attached directly to the stem. तो लीव्स कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं? ये ब्रांचेस में प्रेजेंट होती हैं जो कि डायरेक्टली Stem से निकलती हैं। ये हो गई आपकी ब्रांचेस, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस जिसमें कि आपके लीव्स कनेक्टेड होती हैं। So every plant have large number of leaves. अब बहुत सारे प्लांट्स, अब देखिए लीव्स क्या है, तो आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा प्लांट में कोई चीज़ होती है तो वो होती है लीव्स। क्या उसमें किसी प्लांट में बहुत सारे फ्लावर्स होते हैं या किसी प्लांट में सिर्फ और सिर्फ फ्रूट होते हैं? जी नहीं, लीव्स तो ज़रूर होंगी ही होंगी, ठीक। तो भाई आपके जितने भी प्लांट्स होते हैं उन सभी में क्या होती हैं, नंबर ऑफ लीव्स होती हैं। अब इस लीफ के बारे में हमने इतनी चीज़ तो जान ली जो कि हमने देखी हुई है। क्या क्या देखा हुआ था कि हाँ भाई पतल पतला सा होता है, थोड़ा सा फैला हुआ होता है और जिसमें कि क्या होती है, जिसमें कि हमारे बहुत सारे ग्रीन पार्ट होता है। क्लियर है? अब जो चीज़ आपको याद रखनी है वो ये है कि the part of leaf by which it is attached to the stem, ठीक है, तो वो पार्ट जिससे कि, ठीक है, जो भी आपकी लीफ है वो आपके स्टेम से अटैच्ड होती है, उसको हम क्या कहते हैं? उस पार्ट को हम कहते हैं पेटियोल। क्या कहते हैं? पेटियोल। याद रखेंगे पेटियोल को, the part of leaf by which it is attached to the stem is called petiole. And the broad green part, और ये जो पूरा ग्रीन पार्ट होता है ना, ये इस पूरा का पूरा जो ग्रीन पार्ट आपको दिख रहा है, इसको हम क्या कहते हैं? इसी को हम कहते हैं लामिना। ठीक है, क्या कहते हैं इसे? लामिना। क्लियर रहेगा आप सभी को? So the broad green part of the leaf is called the lamina and the part of the leaf by which it is attached to the stem is called the petiole. ठीक है, और इसके अलावा क्या होता है अब जरा अपन ध्यान से देख लेते हैं। तो देखिए मैंने डायग्राम में और भी चीजें अपने हमें दिख रही हैं, जैसे कि ये तो आपका वो पोर्शन जिससे वो स्टेम से कनेक्टेड है, ग्रीन कलर का होता है लामिना, एंड ये जो आपका बीच में से ये जो लाइन जाती है मेन लाइन, ठीक है, ये कहलाती है मिडरिब। कौन सी लाइन कहलाती है? मिडरिब। और जो छोटे-छोटे से पोर्शन यहाँ से निकले हुए आपको दिखाई दे रहे हैं, ये क्या कहलाते हैं? वेन्स। क्लियर हुआ सभी को? तो वेन होता है, मिडरिब आपका मेन लाइन जो होती है वो होती है जो कि बीच में से जाती है, और लामिना मतलब ग्रीन पोर्शन, एंड पेटियोल मतलब कि पेटियोल मतलब होता है वो पोर्शन लीफ का जिससे वो स्टेम से कनेक्टेड होती है। क्लियर हुआ? तो ये एक लीफ के बारे में इतनी चीजें आपने को जाननी थी। So can you identify these parts of the leaves in plants around you? Do all the leaves have petioles? क्या सभी में petioles होते हैं? Let us get to know the leaves better by taking its impression. Okay, so if you thought that leaves cannot sign, there is activity which may, uh, will make you think again. So देखिए आपको बेसिकली क्या करना है, जो भी चीज़ें हमने यहाँ पे हम पिक्चर में देख पा रहे हैं इसको आपको खुद, अ, महसूस करना है। तो इसके लिए आप अपने आसपास बहुत सारे पेड़ पौधों की पत्तियाँ या लीव्स इकट्ठा करके लाइए और उनका इंप्रेशन आपको लेना है। अब ये इंप्रेशन कैसे लेना है, सो ये अपने को चेक करना और ये चेक करना है ये दो क्वेश्चंस को कि, अ, क्या ये सभी लीव्स में ये सारे पार्ट्स जो हमने अभी आपको बताया ये सब कुछ होते हैं, क्या सभी में पेटियोल्स होते हैं, ये अब हमें चेक करना है। तो सबसे पहले तो अपन उस एक्टिविटी को देखेंगे। So put a leaf under a white sheet of paper or a sheet in your notebook. Hold it in a place as shown in figure. अब देखिए आपको बेसिकली क्या करना है, लीफ को लेना है और उसे अपने, अ, अ, पेपर पर अच्छी तरीके से, अ, इस तरह से प्रेस करना है, या फिर आप उसे बुक में भी रख सकते हैं। So hold your pencil tip sideways and rub it on the portion of the paper having the leaf below it. अब मान लीजिए कि ये है आपका पेपर, ठीक है। अब इस पेपर में आप बीच में लीव्स को रखेंगे, क्लियर है, और फिर उसे इस तरह से प्रेस कर देंगे। दूसरे साइड से आपको पेन लेना है और इसे इस तरह से चला देना है, पेंसिल से, पेन से नहीं, पेंसिल से आप इसे रब कर दीजिए। Hold your pencil tip sideways and rub it on the portion of the paper having the leaf below it. Did you get impression with the some lines in it? Are they similar to those on the leaf? अब देखिए क्या आपको इंप्रेशन मिला, तो जी हाँ आपको मिलेगा, और कुछ इस तरह से आपको वो इंप्रेशन मिलेगा देखने को, ठीक है। मतलब एक तरीके से आपको इसका इमेज आपके साइड पेपर पर मिल जाएगा।
So these lines on the leaf are called the veins. तो ये जो आप लाइंस देख पा रहे हो जो कि आपने बनाई थी, तो ये जो लाइंस है ये क्या कहलाती हैं? ये लाइंस कहलाती हैं वेन्स। क्लियर है? So do you see a prominent line in the middle of the leaf? और जो लीफ के मिडल में एक लाइन दिखती है ये वाली, ये क्या आप देख पाते हो? तो जी हाँ, हम देखते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? मिडरिब कहते हैं। The design made by the veins in a leaf is called the leaf venation. ठीक है, क्या कहते हैं इसे अपन? लीफ वेनेशन कहते हैं। ये जो आप देख रहे हो ना, जो वेन्स, वेन्स अलग-अलग वेन्स जो डिजाइन बनाती है, जैसे कि आप देखिए कोई लीफ है जो इस डिजाइन की है तो उसकी वेन्स कहाँ है, ये देखिए पैरेलल है। ठीक है, और रेक्टिकुलेट वेन्स होती है किसी की, रेक्टिकुलेट मतलब कि ऐसे साइड बाय साइड आपके मिड रिब से होगी, तो ये क्या कहलाएंगी? रेक्टिकुलेटेड वेन्स। ठीक है, तो ये सभी क्या कहलाती हैं? लीफ वेने, वेनेशन बनाती हैं। ये क्या कहलाता है? एक डिजाइन जिसको लीफ वेनेशन कहते हैं। So if the design is net like on both the side of the midrib, the venation is called the reticulate. ठीक है, मतलब कि किस तरह से नेट की टाइप है, ऐसे कुछ होती है ना पत्तियां, जैसे कि अगर आप बॉटल गार्ड की देखोगे तो लीव्स कैसे दिखेगी, नेट जैसी दिखेंगी, तो ये क्या कहलाता है? रेक्टिकुलेट वेन्स कहलाता है। ठीक, तो ये जितने भी पॉइंट्स अभी हमने डिस्कस किए हैं वो आपको याद रखना है कि लीव्स में जो छोटी छोटी लाइंस होती हैं वो होती हैं वेन्स, जो एक बीच में से एक मिडिल लाइन जाती है, प्रोमिनेंट लाइन, कौन सी लाइन? प्रोमिनेंट लाइन जो कि मिडिल में होती है, ये हमारी कौन सी मिडरिब कहलाती है। और जो आ, ये जो पूरा स्ट्रक्चर बनाती है वेन्स मिलकर के, उसे हम लीफ वेनेशन कहते हैं। एंड अगर वो आ, थोड़ा सा नेट के टाइप है, नेट जालीदार है, तो आप उसे क्या कहोगे? उसे आप रेक्टिकुलेट वेनेशन या वेन्स कहते हो। क्लियर है? और if the leaves of grass, you might have seen that veins are parallel to one another. अगर अपन कुछ ऐसी ग्रास टाइप की लीव्स की बात करें या फिर ग्रास की ही बात करें तो उन सभी में जो वेन्स है वो किस तरह से होती हैं? ऐसी होती हैं, पैरेलल होती है, तो उसे अपन क्या कहते हैं? पैरेलल वेनेशन कहते हैं। So observe the observe the venation in as many leaves as you can without removing them from the plants. अब आपको क्या करना है, ये तो हमने आपको बता दिया। अब आप ये चीज़ को याद रखने के लिए कि लीव्स के अंदर क्या-क्या होता है, तो अभी मैंने क्या-क्या बताया आपको। एक तो होती है उसमें मिडरिब, वेन्स होती हैं जो जो कि मिलकर के क्या बनाती है, ये सभी मिलकर के लीफ वेनेशन बनाती है। लीफ वेनेशन जो है वो दो दो टाइप का हो सकता है, पैरेलल और रेक्टिकुलेट हो सकता है। तो अब आपको गार्डन में जाना है और अलग-अलग लीव्स को देखना है कि किस टाइप के प्लांट की जो लीव्स है उसमें पैरेलल वेन्स है या फिर रेक्टिकुलेट मतलब कि जालीदार या फिर नेट लाइक स्ट्रक्चर की वेन्स है। ठीक, अगर आप ये प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको ये सारी टर्म्स जो हैं वो याद रहेंगी। Veins, midrib, leaf venation, reticulate, midrib क्या होता है, ठीक है, पेडियोल क्या होता है, ये भी आपको याद रहेगा।
Okay, so draw the pattern and write names of some plants having reticulate and parallel venation. Shall we now find out some of the functions of a leaf? So अब अपने ये सब देख लिया है कि भाई लीव्स में क्या-क्या स्ट्रक्चर होता है। अब ये बोल रहा है कि भाई चलो हमें फटाफट से अब लीफ का क्या फंक्शन होता है ये चेक करना है। तो यहाँ तक जो ज़रूरी वर्ड्स थे जो कि आपको याद रखने चाहिए रिलेटेड टू लीफ, वो है पेटियोल एंड लैमिना। पेटियोल क्या होता है? वो पोर्शन जिससे वो स्टेम से कनेक्टेड हो। लैमिना मतलब ग्रीन जो पैच होते हैं आपके लीफ के ऊपर, वो लैमिना होता है। इसके अलावा लीव्स के अंदर जब हमने ड्रॉ करके देखा तो एक स्ट्रक्चर बना था जिसमें हमने देखा कि एक बीच में मेन मिडिल लाइन जाती है, प्रोमिनेंट लाइन जाती है, वो कहलाती है मिड्रिब। उसके आसपास की जो छोटी-छोटी सब लाइन्स होती हैं वो होती हैं वेन्स, और वेन्स का स्ट्रक्चर या तो पैरेलल होता है या रेक्टिकुलेट होता है, जिसे हम कहते हैं वेन्स लीफ वेनेशन। ये लीफ वेनेशन पैरेलल होगा या रेक्टिकुलेट होगा। और आपको एक छोटा सा होमवर्क है कि आपको अपने गार्डन में जाना है, देखना है कि किस तरीके के प्लांट में पैरेलल होता है वेनेशन या फिर रेक्टिकुलेट होता है। चलिए, तो यहाँ से तो हमने क्या देख लिया भाई, यहाँ से तो हमने देख लिया कि लीफ में होता क्या क्या है। अब लीफ करती क्या है, तो एक एक्टिविटी इन्होंने बोला है कि पहले एक एक्टिविटी आप देखिए जिससे आपको ये बता देंगे कि लीव्स एक्चुअल में करती क्या है। So we will require a herb. अब आपको कोई भी हर्ब लेनी है, जैसे कि हमने मिंट ले लिया, क्लियर है। So we will require a herb, two transparent polythene bags and thread. एक दो पॉलिथीन बैग ले लेना है और थ्रेड ले लेना है। Do this activity during day time on a sunny day. अब सनी डे मतलब कि बारिश ना हो रही हो या आपके आसमान साफ हो, सूरज निकला हुआ हो, उस टाइम पर आप ये एक्टिविटी करें। Use a healthy well watered plant that has been growing in the sun. अब कोई भी एक ऐसा प्लांट जो कि हर्ब हो पहली चीज़ तो, और सनलाइट में ग्रो कर रही हो, अच्छी खासी हो, ठीक है, सूखा सूखा हुआ ना हो। So enclose a leafy branch of the plant in a polythene cover and tie up its mouth as shown in figure. अब आपको क्या करना है, जो प्लांट है उसके एक पोर्शन को, जैसे कि अपन ने ऊपर का पोर्शन लिया, उस पर पॉलिथीन लगा देना है और नीचे से उसको थ्रेड से बांध दीजिए। क्लियर है? नेक्स्ट आप क्या देखेंगे, tie up the mouth of the another empty polythene cover and keep it also in the sun. अब दूसरे को भी आपको इसी तरह से टाई अप कर लेना जैसे आप ये देख रहे हो, ठीक है। After a few hours, observe the inner surface of the covers. What do you see? Are there any droplets of water? How do you think they got there? ठीक है, don't forget to remove the polythene bag after the activity. अब आपने जब पॉलिथीन बैग को उसके अंदर रख दिया, ठीक है, लीफ के ऊपर आपने कवर कर दिया, थोड़ी देर बाद जब आपको उसमें इस तरह से पैचेस दिखना शुरू हो जाए, वाटरी पैचेस, तो आप उस पॉलिथीन को हटा लीजिए। अब ये वाटरी पैचेस आए कैसे?
तो यहाँ पे हमें ये समझना है कि बेसिकली लीफ है, जैसे स्टेम क्या काम कर रही थी, रूट से पानी को आपके डिफरेंट पार्ट तक पहुँचाने का काम कर रही थी। उसके लिए हमने एक एक्टिविटी करके देखी कि हमने एक कलर्ड वाटर के अंदर स्टेम को रखा तो वो थोड़े टाइम बाद देखा हमने कि वो डिफरेंट पार्ट में प्लांट के चला गया। अब यहाँ से हमें लीफ के बारे में ये जानना है कि लीफ क्या क्या करती है। तो बेसिकली ये जो लीव्स है वो दो काम करती है, एक तो ट्रांसपिरेशन की मेथड करती है और दूसरा करती है फोटोसिंथेसिस को। ध्यान से सुनिएगा, ट्रांसपिरेशन एंड फोटोसिंथेसिस। तो सबसे पहले हम ट्रांसपिरेशन की मेथड समझ जाते हैं। तो ट्रांसपिरेशन वो प्रोसेस होती है जिसमें लीव्स के अंदर प्रेजेंट जो वाटर है वो सनलाइट के कारण वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होकर के एटमॉस्फेयर में चला जाता है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे ये जो पानी था, बेसिकली हमने क्या किया था, लीफ को पॉलिथीन से कवर कर दिया और उसे सनलाइट में रख दिया। सनलाइट के होने की वजह से गर्माहट हुई, हीट प्रोड्यूस हुई। उस गर्मी की वजह से जो पानी लीफ के अंदर था वो किसमें कन्वर्ट हुआ, वेपर में। वेपर से कन्वर्ट होकर के ये लीफ से कुछ इस तरह से ऊपर की तरफ उठ रहा था। अब ये वेपर के फॉर्म में एटमॉस्फेयर में चला जाएगा, हमें दिखाई नहीं देगा। तो इसके लिए हमने उसे किससे कवर कर दिया था, पॉलिथीन बैग से कवर कर दिया और अच्छी तरीके से उसे बंद कर दिया। क्लियर है? अगर जैसे ही मैंने उसे पॉलिथीन बैग से कवर करा तो क्या होगा, यहाँ पे पानी के ड्रॉपलेट्स हमें दिखना चालू हो जाएँगे, क्योंकि ये जो स्टीम है ये यहाँ से निकल करके इस पॉलिथीन बैग से टकराती है। टकराने की वजह से, यहाँ पर जाने की वजह से पॉलिथीन बैग क्योंकि ठंडी है इसलिए ये स्टीम जैसे ही ऊपर जाएगी तो अगेन वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाएगी। इसी कारण से यहाँ पर आपको ये किसके फॉर्म में दिख रहे हैं, वाटर ड्रॉपलेट के फॉर्म में दिख रहे हैं। ठीक है, और ये प्रोसेस किसके कारण होती है, ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस होती है पहली चीज तो ये, और होती है ये किसके कारण, एवोपरेशन के मेथड के कारण। जैसा मैंने आपको चैप्टर में पढ़ाया था लास्ट चैप्टर में कि एवोपरेशन की प्रोसेस क्या होती है कि जब आप पानी को हीटअप करते हो तो वो पानी वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। जिसका एग्जाम्पल कौन सा है, जैसे कि आपने गर्म मिल्क रखा हुआ है, उसको ढाक दोगे ऊपर से ढक्कन से तो आप क्या देखते हो, नीचे पूरे वाटर ड्रॉप्स रहते हैं। क्यों ऐसा? क्योंकि उसके अंदर मौजूद जो पानी है वो स्टीम के फॉर्म में ऊपर उड़ता जाता है और ढक्कन से टकरा करके ठंडा होता है। तो पानी जब पानी जो है वो वाटर से वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होता है, उस प्रोसेस को आप एवापोरेशन की प्रोसेस कहते हो। क्या कहते हो? एवापोरेशन की प्रोसेस। और जैसे ही वो आपके कवर से या ढक्कन से टकरा करके ठंडा होता है तो इस प्रोसेस को कंडेंसेशन कहते हो, जिसमें स्टीम या वेपर जो है वो अगेन वाटर ड्रॉपलेट में कन्वर्ट हो जाती है। तो जो लीव्स है वो यही ट्रांस ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस करते हैं, जिसके कारण लीफ के अंदर जितना भी पानी रहता है वो हीट हो, हीट अप होने के कारण वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाना शुरू हो जाता है और ये ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस होती है। अब आप सोचेंगे कि प्लांट में ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस का क्या काम है, तो अगर मैंने किसी लीफ को पानी के अंदर डाल के रखा हुआ है या किसी प्लांट को या किसी ऐसे प्लांट में मैंने ओवर पानी दे दिया, लाइक अपना एलोवेरा प्लांट जो होता है उसमें मैंने बहुत सारा पानी दे दिया, तो क्या होता है, वो प्लांट गलना शुरू हो जाता है, खराब हो जाता है। तो प्लांट का के प्रॉपर तरीके से फंक्शन करे इसके लिए ज़रूरी है कि वाटर का सर्कुलेशन होता रहे। और वाटर का सर्कुलेशन कैसे होगा, एक तर, एक जगह से पानी उसमें आए और दूसरी जगह से निकल जाए। तो पानी प्लांट के अंदर आता है रूट से, रूट से पहुंचता है Stem पर। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर आपको एक छोटा सा आ, <clears throat> फ्लो चार्ट बना करके दिखाती हूँ कि प्लांट में जो आपकी लीफ है, पहली चीज तो आपको क्या याद रखनी है कि जो आपकी लीफ है वो दो काम करती है। एक तो ये करती है ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस और दूसरी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस, ठीक है। अब ट्रांसपिरेशन क्यों जरूरी है, तो ये मैंने अभी आपको बताया, इसलिए जरूरी है, ठीक है। सो वाटर सर्कुलेशन को मेंटेन करने के लिए, ठीक है, टू मेंटेन वाटर सर्कुलेशन, ठीक है। अब इस प्रोसेस में क्या होता है जरा ध्यान से देखिए। मान लीजिए कि ये आपका प्लांट लगा हुआ है, ठीक है। अब ये देखिए एक प्लांट छोटा सा मैं पहले ड्रॉ कर दूं फिर आपको बताती हूँ। ये मान लीजिए प्लांट है, है ना। <clears throat> अब क्या हुआ, इस प्लांट की यहाँ अंदर सॉइल है और ये प्लांट की रूट्स इस तरह से फैली हुई है। अपन इसको डिजाइनर ना बनाते हुए सिंपल बनाते हैं। और ये मान लीजिए इसकी रूट यहाँ पर इस तरह से फैली हुई है, क्लियर है। यहाँ पर सॉइल के अंदर रूट्स है। अब आप पानी कहाँ पर दिया आपने, यहाँ से आपने वाटर डाला, ठीक है। क्या किया आपने, वाटर इसके अंदर इंसर्ट किया, वाटर इन, ठीक है। अब क्या होगा कि ये जो रूट्स हैं ये क्या करती हैं, ये जो रूट्स हैं ये इन आ, ये लीव्स को मैं और अलग तरीके से डिजाइन कर देती हूँ। हम्म, अब ये जो आपकी रूट्स है धीरे धीरे इस पानी को कहाँ पहुंचाएंगी, Stem तक पहुंचाएंगी, ठीक है। ये Stem क्या करता है, ये Stem दूसरे लीव्स तक इस पानी को इस तरह से पहुंचाने का काम करेगा, ठीक है। अब पानी पहुंच तो गया, अब और रूट ने क्या किया, पानी को ऊपर करते गया करते गया, और ज्यादा पानी जाता जा रहा है और ज्यादा पानी जाता रहा है। अब बहुत सारा पानी जाएगा और बाहर नहीं निकलेगा तो प्लांट कैसा हो जाएगा, खराब हो जाएगा। तो फिर इसमें हमारी हेल्प करता है हमारा सन। कौन हेल्प करता है, आपका सन। सन की लाइट एनर्जी से क्या प्रोड्यूस होती है? हीट प्रोड्यूस होती है। और इन लीव्स के अंदर जो पानी मौजूद होता है, जो पानी प्रेजेंट होता है, वो वाटर कन्वर्ट हो जाता है किसमें? वेपर के फॉर्म में। किसमें कन्वर्ट होता है? वेपर के फॉर्म में, और ऊपर की तरफ चला जाता है, मतलब यहाँ लीव्स को खाली करके चला जाता है, फिर नया पानी जो है वो यहाँ से आता है और लीव्स तक पहुंच जाता है। और इस प्रोसेस को आप क्या कहते हो? ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस कहते हो। क्लियर हो गया? चलिए, तो हमने ये प्रोसेस तो समझ ली कि भाई ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस क्या होती है। अब दूसरी बात आती है कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस क्या होती है। तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस जिसमें लीव्स जो है, ठीक है, वो क्या करती हैं? वो करती हैं प्रिपेयर फूड। ठीक है, किस किस की मदद से? तो ये करती हैं sunlight plus CO2, carbon dioxide plus water. इनकी मदद से ये क्या करती हैं? फोटोसिंथेसिस की मेथड करती हैं। और क्या प्रोड्यूस होता है? फूड प्लस ऑक्सीजन। ठीक है, तो ये सनलाइट की प्रेजेंस में फोटोसिंथेसिस करेगी, मतलब फूड प्रिपेयर करेगी। तो किस किस से मिलाकर के फूड प्रिपेयर करती है? सनलाइट, CO2 और वाटर। कार्बन डाइऑक्साइड एयर है जो कि आपको उसको एटमॉस्फेयर में मिल जाती है, पानी रूट से मिल जाता है और सनलाइट उसको दे देता है सन, जिससे वो क्या करती है? खुद का खाना बनाती है और ऑक्सीजन हमें दे देती है। अब इस चीज को हम चेक करेंगे कि ये खुद का खाना बना रही है तो कैसे बना रही है। ठीक है, सो अब इस चीज को चेक करने के लिए हम देखेंगे एक्टिविटी नंबर फाइव। आई बात समझ में? तो लीफ क्या करती है भाई, फिर से याद दिला दूं, ट्रांसपिरेशन की मेथड करती है और फोटोसिंथेसिस की। तो ट्रांसपिरेशन हम समझ गए कि लीफ से पानी का वेपर के फॉर्म में एटमॉस्फेयर में एवापोरेट हो जाना ट्रांसपिरेशन कहलाता है। ये प्रोसेस इसलिए जरूरी है ताकि पेड़ पौधों में वाटर का सर्कुलेशन बना रहे। अब दूसरी बात आती है फोटोसिंथेसिस की। तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में मैंने आपको बताया कि लीव्स क्या करती हैं, क्लोरोफिल में उनके जो ग्रीन पिगमेंट होते हैं उसकी मदद से क्या करेंगी, सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को लेंगी और अपना फूड बनाएंगी। अब हम इसको टेस्ट करेंगे कि ये सही में फूड बनाती है या नहीं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें कुछ इंस्ट्रूमेंट्स की या कुछ अपैरेटसेस की आ, ऐसे कोई स्पेशल ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ एक बीकर चाहिए, एक टेस्ट ट्यूब चाहिए, पानी, आयोडीन चाहिए, आयोडीन सॉल्यूशन चाहिए। क्लियर है? अब क्या करना है आपको, सबसे पहले आ, और स्पिरिट चाहिए। क्लियर है ना? So take a leaf in a test tube and pour spirit to completely immerse the leaf. आपको टेस्ट ट्यूब में लीफ को डालना है, उसमें स्पिरिट डाल देना है। स्पिरिट डालने के बाद उसको थोड़ी देर छोड़ दीजिए और एक बीकर में आपको पानी लेना है और उसमें टेस्ट ट्यूब को डाल देना है कुछ इस तरह से। Now place the test tube in a beaker half filled with the water. ठीक है, अब हमने ये कर दिया। फिर क्या हुआ, Heat the beaker till all the green color from the leaf comes out into the spirit in the test tube. अब ये जो स्पिरिट सॉल्यूशन था, जैसे आप उसे हीट अप करोगे तो सारा ग्रीन कलर जो है वो उसके स्पिरिट में चला जाएगा। Take out the leaf carefully and wash it in a water. Place it on a watch glass and pour some iodine solution over it. अब आपको क्या करना है, इस लीफ को जिसमें से आपने पूरा ग्रीन कलर हटा दिया है उसे आप एक अलग, आ, आ, बाउल में रखिए और उसमें क्या कर दीजिए, थोड़ा सा आयोडीन सॉल्यूशन डाल दीजिए। अब हमने चैप्टर 2 में पढ़ा था, चैप्टर 2 में हमने क्या किया था, फूड में कौन-कौन सा न्यूट्रिशन है ये चेक करने के लिए हमने उसमें कई तरीके के सॉल्यूशन डाले थे। तो कार्बोहाइड्रेट्स, अ, जिसमें होते हैं, स्टार्च कंटेंट जिसमें होता था, तो वो कौन सा कलर देने लग जाता था आपको, ब्लू कलर देने लग जाता था। तो यहाँ पे क्या होगा, what do you observe, compare your observation with those done in chapter 2 when you tested food for presence of different nutrition. Does this mean that, mean that leaf has starch in it? तो देखिए क्या होता है कि जैसे ही आपने लीफ को आयोडीन सॉल्यूशन में डाला वो किस कलर की हो गई, ब्लू ब्लैक कलर की। और हमने देखा था कि हमारे जैसे हमने पोटैटो लिया था तो पोटैटो में जब हम, अ, आयोडीन सॉल्यूशन डालते थे तो वो किस कलर का होने लग जाता था, ब्लू ब्लैक। दैट मीन्स कि ये भी स्टार्च बना रहे थे, मतलब कि फूड प्रिपेयर कर रहे थे अपना उस लीफ के अंदर, ठीक है। So does this mean that the leaf has a starch in it? So in chapter 2 we saw that, saw that the slice of raw potato also shows the presence of starch. Potato get the starch from their leaves and store it. और पोटैटो को ये स्टार्च कहाँ से मिलता है, उसके लीव्स से ही मिलता है। इसका मतलब लीव्स के अंदर स्टार्च कंटेंट होता है। Leaf prepare their food in the presence of sunlight. और इसका मतलब ये हुआ कि, अ, ये प्रूफ हो गया कि जी हाँ, ये जो लीफ है वो हम उनका खाना बनाती है, क्योंकि हमारे खाने में भी हमें स्टार्च रहता है और लीफ में भी क्योंकि स्टार्च का कंटेंट था, इसका मतलब कि वो सनलाइट और वाटर के प्रेजेंस में, एयर के प्रेजेंस में अपना खाना प्रिपेयर करती है। So leaves prepare their food in the presence of sunlight and a green colour substance present in them. और उनमें क्या होता है, ग्रीन कलर का सब्सटेंस प्रेजेंस होता है। For this they also use water and carbon dioxide. और इस प्रोसेस के लिए ये पानी और कार्बन डाइऑक्साइड का भी यूज करती हैं। This process is called the photosynthesis. और इसी प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करते हैं। सो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में प्लांट क्या करते हैं, इनके जो लीव्स हैं वो यूज करती हैं सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का, और इनमें ग्रीन कलर तो ऑलरेडी रहता है। सारी चीजें रिएक्शन करती हैं, सब चीजें मिलकर के ऑक्सीजन और फूड बनाती हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा है, ठीक है। So oxygen is given in this process. Food का वो यूज करते हैं ग्रो करने के लिए और ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर में रिलीज कर देते हैं हमारे लिए, ताकि हम क्या कर सकें, हम आसानी से रेस्पिरेशन कर सकें, क्योंकि हमारे रेस्पिरेशन के लिए और एनिमल्स के रेस्पिरेशन के लिए क्या जरूरी है, ऑक्सीजन। क्लियर है। So the food prepared by the leaves ultimately gets stored in different parts of the plant. और अब क्या होता है कि ये जो, आ, आपका लीफ ने खाना बना लिया। अब Stem का क्या काम होगा, ये लीव्स में जितना भी खाना होगा उसे ये प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स में जान, में भेज देता है। Clear? So we have seen that the stem supply leaf with water. ठीक है, तो Stem क्या करता है, लीफ तक पानी पहुँचाने का काम करता है। The leaf uses the water to make food, और यही लीफ जो है, जो Stem उसको पानी देता है, उसी पानी की मदद से वो अपना फूड प्रिपेयर करते हैं। क्लियर हुआ? And the leaf also lose water through the transpiration. Leaf जो है वो पानी को किसकी हेल्प से रिलीज करते हैं, ट्रांसपिरेशन की मेथड से। So how do the stem and leaves get water, that is where the roots come in. अब बात ये आती है कि भाई ये जो Stem है उन्होंने तो भाई पानी को पहुँचा दिया लीव्स तक, लीव्स ने खाना बढ़िया बनाया और जितना पानी एक्स्ट्रा था उसको निकाल दिया ट्रांसपिरेशन की मेथड से, और पानी का सर्कुलेशन चलता रहा। अब बात ये आती है कि Stem और लीव्स ये पानी लेते कहाँ से है, तो अब कहानी अब शुरू होगी किसकी, रूट्स की। ठीक है, तो अभी तक हमने इस पूरे video में क्या-क्या जान लिया है। हमने जाना कि भाई ये जो हमारी लीफ है और ये जो Stem है ये क्या-क्या काम करती है। तो I hope आपको ये दोनों का ही फंक्शन समझ में आया होगा। Stem पहली चीज़ तो अगर हम हर्ब्स की या श्रब्स की बात करें तो ग्रीन या वुडी कलर का होता है, Stem थिन होता है, सॉफ्ट होता है, प्लांट में ये काफ़ी ब्रॉड होता है। Stem जो है बेसिकली क्या काम करता है, तो Stem जो है ये हमारे नोड को, इंटर नोड को, लीव्स को एंड ब्रांचेस को, फ्लावर्स को, सभी को सपोर्ट करता है, सभी को अपने ऊपर बनाए रखता है। ठीक है, मतलब कि हम ये कह सकते हैं कि ये सभी इसी के पार्ट्स हैं। ठीक है, जिसमें से छह जो है वो एलिमेंट होते हैं, ये सभी एलिमेंट्स हैं, और दो जो है वो ऑर्गन्स होते हैं। ये चीज़ हमने समझ ली। अब Stem क्या क्या करता है, तो Stem की तीन चार चीज़ें हमने देखी कि ये लीफ, फ्लावर को सबको तो भाई सपोर्ट कर रहा है, साथ ही साथ ये जितना भी पानी और मिनरल रूट से मिलता है उसे प्लांट के हर एक पार्ट तक पहुंचाता है। और दूसरी चीज़, ये जो लीफ खाना प्रिपेयर करती है उसको ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है प्लांट के बाकी पार्ट्स तक। फिर हमने इस चीज़ को चेक करने के लिए Activity 2 करी। हमने एक्टिविटी में क्या किया, एक कलरफुल पानी लिया, उसमें Stem को डिप करके रख दिया। थोड़े टाइम बाद हमने देखा कि सारे पोर्शन में वो पानी चला गया, तो इससे प्रूफ हो गया कि हाँ भाई ये जो आपका Stem है ये क्या करता है, पानी को प्लांट के अलग-अलग पार्ट तक पहुंचाने का काम करता है। अब कहानी आती है लीफ की। अब Stem में इन नोड से कनेक्टेड होती है लीव्स। अब ये लीफ क्या काम करती है, तो लीफ को हमने देखा कि लीफ जो है बेसिकली दो काम करती है। एक तो Stem से आने वाले पानी को ट्रांसपिरेशन के मेथड से बाहर भी निकालती है और उसी पानी की मदद से ये फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस भी करती है। मतलब लीफ दो चीजें करती है, ट्रांसपिरेशन एंड फोटोसिंथेसिस। तो ट्रांसपिरेशन की मेथड को समझने के लिए हमने क्या किया, फिर एक और एक्टिविटी करके देखी। इस एक्टिविटी में हमने ये करके देखा था कि हमने प्लांट के ऊपर एक पॉलिथीन को कवर कर दिया और ये देखा कि उसमें पानी की ड्रॉपलेट्स आ रही, दैट मीन्स कि हाँ ये प्रूफ हो गया कि ये ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस कर रही है। इसके अलावा हमने ये देखा था कि भाई लीफ का स्ट्रक्चर क्या होता है, इसमें लैमिना, मिडरिब, वेन्स क्या होते हैं। इसके अलावा लीफ वेनेशन क्या होता है जिसमें पैरेलल एंड रेक्टिकुलेट वेन हमने देखी, इन सब के बारे में हमने डिस्कस किया। और देन हमने फोटोसिंथेसिस की मेथड पढ़ी जिसमें हमें ये पता चला कि जो प्लांट की लीव्स हैं वो फोटोसिंथेसिस की मेथड से अपना फूड प्रिपेयर करती हैं। इस मेथड में ये पानी और बचा हुआ पानी जो है वो ट्रांसपिरेशन से बाहर दे, निकाल देती है, फूड अपनी ग्रोथ के लिए रख लेती हैं और ऑक्सीजन को रिलीज करती हैं ताकि हम उसका यूज़ कर सके। तो भाई अभी तक तो हमें ये कहानी समझ में आ गई लीफ और स्टेम की। अब आएगी कहानी रूट की, जो कि ये पानी को हमारे स्टेम तक पहुंचाने का काम करता है। तो हमारा नेक्स्ट video इसी पर बेस्ड होने वाला है जिसमें हम रूट सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर है? सो, अभी तक इस चैप्टर के बहुत सारे टॉपिक्स क्लियर कवर हो चुके हैं और कुछ प्रीवियस चैप्टर्स भी कंप्लीटेड है बाय सुरभि मैम। सो अगर आपको वो देखना है तो आप कैसे देखेंगे, तो Magnet Brains डॉट कॉम पर जाइएगा, वहां पर अपना स्ट्रीम को चूज कर लीजिए, that is English medium, NTSC, olympiad, सब कुछ आपको दिखेगा। तो अभी हमने पढ़ा है CBSE English medium class six, तो class 6 को सिलेक्ट कर लीजिए। देन उसके बाद एक स्क्रीन ओपन होगी जिसमें आपको सिलेक्ट करना है science by Surbhi Tiwari. Watch now करिए। वॉच नाउ करते साथ ही आप देखेंगे कि नीचे चैप्टर्स हैं, उनके topic, sub topic, everything is there. Just click करिए, क्लिक करते साथ ही video ओपन हो जाएगा। इस video को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिएगा, क्लियर है? क्योंकि जब आप पूरा video देखते हैं तो ही टॉपिक आपको समझ में आएगा। जब आप पूरा video देखें, समझ में आए तो लाइक करिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। और अब एक बहुत अच्छी बात, खुशखबरी उन स्टूडेंट्स के लिए जो जिन सारे सब्जेक्ट्स अपने पढ़ना चाहते हैं हिंदी में, हिंदी से बिलोंग करते हैं, सो वही उनके लिए है Magnet Brains Hindi. Magnet Brains Hindi again 100% free है। आपको सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और आपके सारे सब्जेक्ट्स जो कि आप हिंदी में पढ़ते हैं आपको उनका सॉल्यूशन, सारे वीडियोस हिंदी में मिलना शुरू हो जाएंगे। क्लियर है? और साथ ही भाई अगर आपको ये सब पसंद आ रहा है Magnet Brains हिंदी या Magnet Brains, तो आप इसे ज़रूर शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो आपसे थोड़ी बड़ी या छोटी क्लास में है, क्योंकि हम दे रहे हैं 100% free classes from kindergarten to class 12। Channel को सब्सक्राइब जरूर करिए, दोनों ही channel Magnet Brains Hindi plus Magnet Brain को सब्सक्राइब करें ताकि जितनी भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.